कश्मीर का मुद्दा आखिर अब तक सुलज क्यों नहीं पाया जानते हैं इंडिया के पहले पी-म जवाहरलाल नहरू की वो गलतियां जिसने कश्मीर को कभी न सुलज पाने वाला मुद्दा बना दिया नहरू और शेख अब्दुल्ला की गहरी दोस्ती नहरू को कश्मीर के राजा हरी सिंग खास पसंद नहीं थे शेख अब्दुल्ला ने 1946 में कश्मीर छोड़ो आंदोरन चुरू किया लेकिन महराज ने उन्हें जेल भेज दिया नहरू मामले को सुलजाने के लिए कश्मीर पहुँचे तो राजा की सेना ने उन्हें रोक दिया नहरू इस बात के लिए राजा हरी सिंग को कभी माफ नहीं कर पाए और महराजा जानते थे इसलिए कभी इंस्टुमेंट ओफ एक्सेशन साइन नहीं किया बाद में नहरू ने महराजा पर शेख अब्दुल्ला को स्टेट का पीम बनाने का दबाव डाला शेख अब्दुल्ला पर ब्लाइंड फेथ नहरू को शेख पर बहुत भरोसा था लेकिन इन दोनों के बीच एक घटना के बाद रिष्टे इतने बिगड़े कि सेंट्रल गवर्मेंट ने शेख अब्दुल्ला को 1953 में गिरफतार कर लिया पाक घुसपैठियों ने अपनी जमीन वापस पाने के लिए इंजिन आर्मी तयार की थी लेकिन शेख ने नहरू से कहा कि वो आर्मी को और आगे न भेजे क्यूंकि वो कश्मीर है ही नहरू ने उनकी सलहम मान लिए 1953 में शेख को पाकिस्तान की मदद और भारत के खिलाफ साज़िश रचने के लिए गिरफतार कर लिया गया यूएन के सामने कश्मीर का मुद्दा उठाना 1947 में 5000 पठान सेन एक सीमा में खुसाए थे इंडियन आर्मी ने उन्हें खदेड दिया लेकिन आर्मी हाई कमांड के अप्रूवल का वेड कर रही थी ताकि दुश्मनों के बेस पर हमला किया जा सके नहरू ने इसकी इजाजत नहीं दी और मामले को यूएन में उठाया आज तक ये एरिया भारत के हिस्से में नहीं है और POJK बाक उक्यूपाइट जमू एंड कश्मीर कहलाता है अपनी रुत्वे का इस्तिमाल कर आर्टिकल 306A पास करवाना आज इस आर्टिकल 370 को हम जानते हैं वो पहले 306A था नहरु ने इसका ड्राफ्ट बनाने के लिए शेक को B.R. अमबेड़कर के पास बहजा था लेकिन अमबेड़कर ने ये कहते हुए इसे बनाने से मना कर दिया कि कश्मीरियों का जितना हक कश्मीर पर है उतना ही देशवासियों का भी इसके बाद नहरू ने इस आर्टिकल को ड्राफ्ट करने के जिम्मेदारी गोपाल स्वामी आयंदर को दी और संसद में इसे पास कराने के लिए अपनी पूरी ताकत जोग दी ये वो गलतियां थी जिसकी वज़ा से आज भी कश्मीर भारत का हिस्सा होते हुए भी अलग था लगे